क्या आपने The Gravity मूवी देखी है, जहाँ अंतरिक्ष में एक दुर्घटना के बाद एस्ट्रोनॉट्स के स्पेस व्हीकल को स्पेस डेब्रीज ने टक्कर मार दी और वे ठंड के कारण जम गए थे? यह दृश्य दर्शकों को सन्न कर देने वाला था, लेकिन क्या आप जानते हैं कि अंतरिक्ष की यह घातक ठंड असल में कितनी भयावह हो सकती है? इस घटना को Absolute Zero के सिद्धांत से जोड़ा जा सकता है, जो ब्रह्मांड के सबसे ठंडे तापमान की हद को दर्शाता है। इस वीडियो में हम Absolute Zero के इस रहस्यमय और चुनौतीपूर्ण तापमान के बारे में गहराई से जानेंगे और समझेंगे कि जब तापमान इस सीमा के करीब पहुंचता है तो पदार्थ में क्या असाधारण परिवर्तन होते हैं। Absolute Zero एनर्जी ब्रह्मांड की नींव है और हर चीज का आधार है। यह वस्तुओं की गति, रासायनिक प्रतिक्रियाओं और बुनियादी प्राकृतिक घटनाओं में विभिन्न रूपों में प्रकट होती है। E is equal to M C square के अनुसार पदार्थ भी एनर्जी का एक रूप है और हमारे लिए तापमान के रूप में स्पष्ट होता है। जीवित प्राणी तापमान को इस बात से महसूस करते हैं कि किसी पदार्थ में कितनी गर्मी है। हालांकि गर्म और ठंडे पानी में एक ही प्रकार के परमाणु होते हैं। तापमान का आधार परमाणुओं की गति में है। जब पदार्थ की गतिज ऊर्जा बढ़ती है तो अणुओं की गति तेज हो जाती है और वे एक ठोस से द्रव में बदल जाते हैं। तापमान का माप। अतीत में लोगों के लिए इन घटनाओं को समझना कठिन था। 1714 में गेब्रियल फ़ारेनहाइट ने तापमान के पैमाने का सबसे निचला बिंदु निर्धारित किया और इसे शून्य पर रखा। फ़ारेनहाइट पैमाने पर बर्फ का पिघलने का बिंदु प्लस बत्तीस डिग्री है और पानी का उबलने का बिंदु प्लस दो सौ बारह डिग्री है। सेल्सियस पैमाने में शून्य डिग्री पानी जमने का बिंदु है और 100 डिग्री पानी उबलने का। फ़ारेनहाइट और सेल्सियस के पैमाने घरेलू उद्देश्यों के लिए हैं और वैज्ञानिक परिभाषाओं से दूर हैं। वास्तव में कोई नकारात्मक तापमान मान नहीं होता, लेकिन Absolute Zero एक वास्तविक चीज है। Absolute Zero का सिद्धांत। 1802 में जोसेफ लुइस गेलसैक ने पाया कि एक निश्चित दबाव पर गैस की मात्रा तापमान के सीधे अनुपात में बदलती है। उन्होंने निष्कर्ष निकाला कि माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस सबसे कम तापमान है, जिसे Absolute Zero कहा गया। Kelvin Scale में शून्य Absolute Zero के बराबर होता है। Absolute Zero का प्रभाव।
जब पदार्थ का तापमान Absolute Zero के करीब पहुँचता है तो इसके अणुओं की गति लगभग पूरी तरह से रुक जाती है। हालाँकि, यह गति पूरी तरह से रुक नहीं सकती, अन्यथा कुछ अनहोनी हो सकती है, जो वैज्ञानिकों के लिए अभी भी रहस्य बनी हुई है। Absolute Zero के करीब पहुँचने पर पदार्थ में कई अनोखे और असाधारण गुण प्रकट होते हैं, जो सामान्य परिस्थितियों में नहीं देखे जाते। उदाहरण के लिए, कुछ धातुओं में उनकी विद्युत प्रतिरोधकता लगभग पूरी तरह से समाप्त हो जाती है और वे सुपरकंडक्टर्स बन जाते हैं। सुपरकंडक्टर्स ऐसे आदर्श कंडक्टर होते हैं, जो बिना किसी ऊर्जा हानि के विद्युत धारा को प्रवाहित कर सकते हैं। यह घटना विज्ञान के लिए बेहद महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह ऊर्जा के कुशल उपयोग के नए द्वार खोल सकती है। इसके अलावा, कुछ गैसें, जैसे हीलियम, दो सौ उनहत्तर डिग्री सेल्सियस पर तरल हो जाती हैं। इस तापमान पर हीलियम सुपरफ्लूइड बन जाता है, जिसमें घर्षण का पूरी तरह से अभाव होता है। सुपरफ्लुइडिटी का मतलब यह है कि हीलियम का तरल पदार्थ किसी भी कंटेनर की दीवारों पर चढ़ सकता है और बिना किसी बाधा के बह सकता है। यह गुण वैज्ञानिकों को आश्चर्यचकित करता है और इसे Quantum Mechanics के सिद्धांतों से समझा जा सकता है, जो पदार्थ के अतिठंडे अवस्था में नए और रहस्यमय गुण प्रकट करते हैं। इन अल्ट्रालो तापमान पर पदार्थ की एक और असाधारण अवस्था का पता चला है, जिसे Bose-Einstein Condensate कहा जाता है। Bose-Einstein Condensate में कई क्वांटम प्रभाव एक साथ दिखाई देते हैं, जैसे कि सुपरपोजिशन, जिसमें एक कण एक ही समय में कई स्थानों पर हो सकता है। यह अवस्था विज्ञान की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि यह Quantum Mechanics के सिद्धांतों को मैक्रोस्कोपिक स्तर पर प्रदर्शित करती है, जहाँ हम उन्हें लगभग आँखों से देख सकते हैं। Bose-Einstein Condensate का उपयोग करके वैज्ञानिकों ने प्रकाश की गति को भी धीमा करने में सफलता प्राप्त की है, और वह भी हजारों गुना नहीं, बल्कि एक अविश्वसनीय शून्य दशमलव दो मिलीमीटर प्रति सेकंड तक। यह क्वांटम प्रभावों का एक ऐसा उदाहरण है जो विज्ञान की सीमाओं को चुनौती देता है और मानवता को नई संभावनाओं की ओर ले जाता है। इन असाधारण गुणों और प्रभावों के कारण Absolute Zero के क्षेत्र में किए गए प्रयोग विज्ञान की दुनिया में नई खोजों के लिए प्रेरणा बन सकते हैं। जैसे जैसे हम इन असाधारण अवस्थाओं को और अधिक समझते हैं, वैसे वैसे विज्ञान और तकनीक में नई क्रांतियाँ संभव हो सकती हैं। कौन जानता है, शायद Absolute Zero के क्षेत्र में वर्तमान खोजें किसी दिन हमें एब्सोल्यूट इन्फिनिटी तक पहुँचा देंगी।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आप हमारे आने वाले रोमांचक वीडियो मिस न करें। हमें कमेंट्स में बताएं कि आप किस विषय पर अगला वीडियो देखना चाहेंगे। धन्यवाद।